हेलो एवरीवन, आप देख रहे हैं नेचुरल डिलाइट बाय Preeti और आज हम फिर से एक वेस्ट कार्डबोर्ड बॉक्स की हेल्प से एक wall decor बनाने वाले हैं, जिसे आप अपने गार्डन में भी लगा सकते हैं, एंट्रेंस गेट पे भी लगा सकते हैं, कहीं भी लगा सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे किट की हेल्प से ही शेप कट किया है। ज़रूरी नहीं कि आप भी किट की हेल्प से ही करें, आप ऐसे ही स्ट्रेट लाइन को ड्रॉ करके और ऊपर से थोड़ा सा लॉन्ग और नीचे से लॉन्ग बना के कट कर दें। यहाँ पे हम tribal mask बनाने वाले हैं, तो उसके लिए एक मेल होगा और एक फीमेल मास्क बनाएंगे। अब इसको कटर की हेल्प से कट कर दें। देखिए दोनों का जो साइज़ होगा मेल और फीमेल का वो सेम ही होगा, तो जो भी एक अपन कट कर रहे हैं उसी को ट्रेस करके जो सेकंड मास्क है उसके लिए भी कटिंग कर लेंगे, तो थोड़ा इजी रहेगा और इवन रहेगा, सेम रहेगा। अब इसके साथ ही अब थोड़े से यहाँ पे मैं स्ट्राइप्स कट करूँगी और आइज़ वगैरह के लिए भी इस तरह के हाफ सर्कल वगैरह कट करूँगी और आगे आपको समझ में आ जाएगा। यहाँ पे मैंने home made glue बना लिया है इन सबको पेस्ट करने के लिए। जब तक ये ठंडा हो रहा है तब तक मैं एक चीज़ आपको बताती हूँ कि देखिए अभी कार्डबोर्ड से बना रहे हैं ना, तो थोड़ी इसकी साइड्स अनइवन होती है, तो इसको थोड़ा वुडन लुक देने के लिए यहाँ पे मास्किंग टेप की हेल्प से इसको रैप कर दें, पैक कर दें। अब यहाँ पे ग्लू भी ठंडा हो गया है, तो अब ग्लू को की हेल्प से हम ये जो भी स्ट्राइप्स हमने कट किए उसको पेस्ट कर देंगे। देखिए इस तरह से, तो यहाँ पे ये नोज़ हो गई, ये लिप्स वगैरह हो गई, उसकी मुस्टेच हो गई, ये मेल वाला है। और अब हम इसकी आइज़ वगैरह भी पेस्ट कर देंगे। देखिए जब भी आप पेस्ट करें तो पहले उन सब पार्ट्स को मास्क पे रख लें, तो थोड़ा सा इजी रहेगा और हमें पता चल जाएगा कहाँ पे उनको फिक्स करना है, क्योंकि एक बार चिपकाने के बाद तो थोड़ा सा उनको मूव करना मुश्किल हो जाता है। और ये जो ग्लू बनाया है home made glue ही है ये, बहुत इजीली आप घर पे बना सकते हैं। इसकी रेसिपी का लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, तो आप बहुत इजीली उसको बना पाएंगे। अब फीमेल मास्क बनाना है, फीमेल मास्क के लिए थोड़ा सा उसको फीमेल टच देना है, लाइक बिंदी वगैरह लगा रहे हैं यहाँ पे। और यहाँ पे थोड़ा सा उसकी, जैसे मेल वाले में हमने मुस्टेच बनाई थी, यहाँ पे हम लिप्स वगैरह बना देंगे। आप चाहें तो उसकी कुछ ज्वेलरी वगैरह भी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे पेस्टिंग का काम कंप्लीट हो गया। अब थोड़ा सा एक इसको फाइन स्ट्रक्चर देने के लिए क्या करेंगे हम, जो आपके पास टिश्यू पेपर है उसी को थोड़ा सा उस पर पेस्ट कर दें। तो ग्लू वही वाला लिया है, उसको थोड़ा सा डाइल्यूट कर दिया है और इस तरह से हमने उसको पेस्ट कर दिया है। अब ये ड्राई हो गया है। ड्राई होने के बाद अब हमारा कलरिंग का टाइम हो गया है। कलरिंग में आप, मैंने यहाँ पे एक्रिलिक कलर यूज़ किए हैं, आप जो भी आपके पास अवेलेबल हैं अभी वो कलर यूज़ कर लें, और क्योंकि बाहर से लाना अभी थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। बच्चों को इन्वॉल्व करें, बच्चों को इन सब काम में बड़ा मज़ा आएगा। और अभी तक जो भी मैं इसमें सामान यूज़ कर रही हूँ वो सब बहुत ईजिली आपके पास मिल जाएंगे। कलर अगर आपके पास नहीं मिल रहे हैं तो जो कलर कॉम्बिनेशन आपके पास है वो यूज़ कर लें, ज़रूरी नहीं है कि सेम कलर कॉम्बिनेशन आप यूज़ करें।
आप चाहें तो clay भी यूज़ कर सकते हैं, या जहाँ पे जो मैंने कार्डबोर्ड के पीसेस यहाँ पे लगाए हैं, आप चाहें तो clay भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन कई बार clay हमारे पास नहीं होता। तो सबसे इजी मेथड यहाँ पे मैं बता रही हूँ कि कार्डबोर्ड से भी कटिंग करके आप यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने पर्ल मेटेलिक कलर यूज़ किया है, ये गोल्डन वाला कलर, तो वही है कलर कॉम्बिनेशन, तो आपको जो मन है वो आप वो ले लें, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और बस इस तरह से उनको कलरिंग कर लें, बड़ा मज़ा आएगा और बहुत जल्दी तैयार भी हो जाएगा, कोई टाइम नहीं लगेगा इसको। अब हमारा ये रेडी हो गया, आउटलाइनिंग कर लेते हैं इसकी, जो भी डिटेलिंग वगैरह है वो कर लेते हैं। आइज़ वगैरह बना लो, बिंदी को डेकोरेट कर लो, तो उस सबको ही डिटेलिंग बोलते हैं। तो यहाँ से इस तरह से बस ये सब कर लें। बस जब ये बन के रेडी हो जाएं तो अगर आपके पास क्लियर वार्निश है तो आप वो अप्लाई कर दें। उससे क्या होगा, आपकी जो भी art and craft चीज़ें होती है, जो कलर होता है वो और सिक्योर हो जाता है, लॉन्ग लास्टिंग हो जाता है। मेरे पास अभी नहीं था तो मैंने अभी नहीं किया, अगर इन फ्यूचर में लेके आऊँगी तो कर दूँगी, नहीं तो वैसे ही ये परफेक्ट हो गया है, इतना जल्दी ख़राब नहीं होता है। वॉल पे लगा रहेगा तो रोज़ रोज़ तो हम उसको टच नहीं करेंगे, या रोज़ रोज़ उसके साथ कुछ कोई ख़राब नहीं होगा, मतलब तो वॉल पे रहेगा। तो बस इस तरह से रेडी हो गया है। और अब ये लाइट वेट है तो ज़रूर नहीं, मुझे रिक्वायरमेंट भी नहीं होगी कि मैं कील वगैरह की हेल्प से इसको वॉल पे लगाऊं। मैं सिंपली सेलो टेप की हेल्प से भी इसको वॉल पे लगा सकती हूँ, तो थोड़ा रेंटल फ्रेंडली भी हो गया है ये। तो बस इसी तरह से आप भी चीज़ें बनाते रहें, स्पेशली कुछ भी चीज़ थ्रो करने से पहले अगर आप उसको रीयूज़ कर सकते हैं, रिसाइकिल कर सकते हैं तो वो ज़रूर करें। तो ये देखिए वॉल पे भी लग गया है ये, और मुझे तो काफ़ी अच्छा लग रहा है। आपको कैसा लगा मुझे ज़रूर बताएं, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। और अगर आप इसके कुछ वेरिएशन रख रहे हैं, मतलब कुछ आप बना रहे हैं, कुछ वेरिएशन ला रहे हैं, तो उसकी फ़ोटो मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। मैं अपना फेसबुक फेसबुक पेज का लिंक आपको शेयर कर दूँगी, तो वहाँ पे ज़रूर शेयर करें। और बस इसी तरह से चीज़ों को रिसाइकिल करें, रीयूज़ करते रहें, प्लांट्स लगाते रहें, अपना ध्यान रखें। Okay, bye.